विल्कम फ्रेंट स्वागत हैं दोस्तों एक बार फिर से आपकी अपने यूटूब चैनल लर्ना हेल्थ मेडिसिन में जहां पाते हैं दवाईयों के बारे में पूरी जानकारी हिंदी आज के इस वीडियों में बात करने वाले हैं मौन्टूलोकास्ट और लेबोसेट्रीन टेबलेट के बारे में आज हम जानेंगे कि यह टेबलेट कौन सी केटेगरी की दवा है इसके कौन कौन से पोपलर ब्रांड ने मार्केट में आते हैं इस दवा का प्रयोग कहां कहां किय जाता है इसके क्या-क्या side effect है इसे कब और कितनी मात्रा में लिया जाना चाहिए और इसको लेते समय क्या-kया सावधानिया रखनी चाहिए इसलिए वीडियों को अन्त तक देखें जिससे आपके सारे concept clear हो सकें अगर आप चैनल अगर पहली बार आये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को अवश्य दवाएं जिससे नहीं नहीं जानकारी आपको हमेशा मिलती रहे हैं तो चलिए यहां से आज कुछ नया सीखते हैं दोस्तों मॉन्टलो कास्ट और लिबसेट्रिजन टेबलेट एक जनरीक दवा का नाम है जिसके अंतर मॉन्टलो कास्ट एक प्रोंकोडाइलेटर की तरह काम करती है जो की लिउकोट्राइन एंटागोनिस्ट होती है इसी तरह इसके अंदर जो लिबसेट्रिजन होती है वह एंटी एलर्जी की तरह काम करती है यह एक प्रकार की H1 एंटी हिस्टामेनिक है मॉन्टलो कास्ट लिबसेट्रिजन टेबलेट में 10 मिली ग्राम मॉन्टलो कास्ट और 5 मिली ग्राम लिबसेट्रिजन रहता है यह दबा समानते ऐलर्जी को समाप्त करने के लिए काम में ली जाती है अगर हम इसके पॉपलर ब्रांड नेम की बात करें तो वह हैं सन फार्मा की मॉन्टेक ऐलसी है अधिनामों से मार्केट में अबलेवल है यह दबा आपके एरिया और डॉक्टर के अनुसार अलग अलग ब्रांड नेम से मिलेगी आप इस जनलिक फोर्म को भी काम में ले सकते हैं दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं इसके प्रमुक उपयोग के बारे में तो इसका सबसे पहला उपयोग है सीजनल एलर्जी के अंदर यानि कि अगर मौसम में चेंज होने के कारण एलर्जी उत्पन हो गई है जिसके अंदर नाक कब आना आखों में पानी आना तथा साथ में छीके आना सुरू हो जाती है तो उसको ठीक करने के लिए मौन्टोलोकास्ट और लेबोसेटर जिन टेबलेट बहुत ही फायदेमंद रहती है और डौक्टर द्वारा भी यह बहुत बार प्रिस्क्राइब की जाती है इसका दूसरा उप्योग ब्रोंकिल अस्तमा में प्रोफाइलेटिंग एजेंट के रूप में यानि कि किसी मरीज को अगर अस्तमा है और उसे कोई दूसरी दवाई दी जा रही है तो उस समय मौन्टरो कास्ट और लिबर स्टरीजिन को भी साथ में दिया जा सकता है जिससे मरीज को काफी रिलिफ मिलता है यदि किसी ब्यक्ति को अस्तमाटिक अटेक आ गया है तब इस दवा को प्रयोग में नहीं लेना चाहिए इसका अगला उप्योग है आर्टिक एरि के कारण हो जिससे की पूरे सरीर में खुजली चल रही हो तो उस समय में डौक्टर द्वारा इस दवा को प्रिस्क्राइब किया जाता है इसका अगला उप्योग है कॉमन कोल्ड में कॉमन कोल्ड के दौरान यानि की सर्दी के मौसम में जुकाम लग जाता है नाक बंद रह डौक्टर द्वारा किया जाता है इस दवा का अगला उप्योग है एस्प्रिन एंड्यूज अस्थमा या फिर एक्सरसाइज एंड्यूज अस्थमा में भी किया जाता है यानि कि अगर एस्प्रिन दवा को लेते समय किसी मरीज का सांस फूलता है या फिर एक्सरसाइज कर क्यीटी का सांस ज्यादा फूनक्स लग जाता है तब भी इस दवा को डॉक्टर द्वारा लिखा जाता है अब हम बात कर लेते हैं के साइड़ के वारे में तो समानता दॉपिक नहीं देखा गया है फिर भी किसी किसी मरीज के अंदर सीर दर्द, इसकीन के उपर रेसेस, मू का सुखना, ठकान का होना, दस्त, उल्टी, नीद का आना, और टाइटिस मीदिया, जिसे हम कान का इंफेक्शन करते हैं, इसके अलावा कोई भी unwanted effect आपको लगे तो इस दवा का से बन कर दे और अपने डॉक् में सोते समय दिया जाता है, जिससे इसका result काफी अच्छा रहता है, साथ ही इस दवा को लेने से हलका सडेशन रहता है, यानि कि मरीज को नीद आती है, तो इस बज़ज़ से इसको रात में लेने के लिए कहा जाता है, यदि किसी मरीज को ज़्यादा परिशानी हो, या बात कर लेते हैं, इस दवा को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, सबसे पहले इस दवा को लेने के बाद तुरंत ड्राइब नहीं करना चाहिए, या फिर हाइवी मशिन पर काम नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस दवा को लेने के बाद बार बार थोड़ा- एल्कोल के साथ भी नहीं करना चाहिए क्योंकि इस दवा को एल्कोल के साथ लेने पर बहुत ही ज्यादा नियदाती है तो दोस्तों यह थी जानकारी मॉंट्रोलो कास्ट और लेबर सेटेजिन के बारे में हमारी जानकारी के लगी कमेंट बॉक्स में अवस्य लिखें वीडि को सब्सक्राइब कर वेल आइकन को अवस्य दबाएं जिससे आने वाली सभी वीडियों सही समय पर मिलती रहें थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियों, वेवे गुड़ डे, स्ची यूशूल झाल